किसान भाइयों नमस्कार, हमारे आज के एक नए वीडियो में आप लोगों का फिर से स्वागत है। जैसा कि आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर हमारा मशरूम लगा हुआ है और इससे पहले हमने दो दिन पहले तुड़ाई किया हुआ था। बर्ड नेट लेने के लिए हम बनारस चले गए थे, तो दो दिन से यहाँ पर तुड़ाई नहीं हुई है और जो इसका साइज़ है तुड़ाई के लिए बिल्कुल उपयुक्त हो चुका है। कुछ कुछ जो मशरूम है वो थोड़े बड़े भी हो चुके हैं। तो आज हम इसकी तुड़ाई करेंगे और इसकी पैकिंग कैसे करके मार्केट में कैसे भेजते हैं इसके विषय में आज की इस वीडियो में आप लोगों को जानकारी देंगे। तो जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर ये जो बटन मशरूम है इसकी ये जो साइज़ है ये तुड़ाई के लिए बिल्कुल उपयुक्त है। और इसकी तुड़ाई के लिए हमें कैसे तुड़ाई करनी होती है, इसको आप पहले ट्विस्ट करेंगे, मतलब घुमाएंगे क्लॉकवाइज या एंटी क्लॉकवाइज किसी भी डायरेक्शन में। पहले हम इसको इस तरीके से घुमा देंगे। घुमाने के बाद जब नीचे से ये छोड़ देता है, मतलब नीचे से टूट जाता है, फिर हम इसको ऊपर इस तरीके से उठा लेंगे। और इसमें देखते हैं नीचे जड़ में मिट्टी लगी हुई है। यदि हम इसको सीधा इस तरीके से खींच लेते हैं ऊपर की तरफ तो इसके जो माइसिलियम रन है, इसका जो कवक जाल बना हुआ है, ये डिस्टर्ब हो जाएगा और आगे यहाँ पर बैग डिस्टर्ब हो जाएगा, तो मशरूम यहाँ से हो सकता है आगे ना निकले। तो इसलिए इसको ट्विस्ट करके इसकी तुड़ाई की जाती है। और नीचे यहाँ पर जो इसमें हमने केसिंग मिट्टी डाली हुई थी, ये इसकी जड़ों में फंसा हुआ होता है। तो हमें इसको सबसे पहले यहाँ पर काट कर गिरा देना। जैसा कि हम यहाँ पर एक बाल्टी लिए हुए हैं, तो इसको हम तुरंत यहाँ पर सबसे पहले इसकी जो जड़ है नीचे से, इसको नीचे से हम यहाँ पर काट कर बाल्टी में गिरा देंगे। अब इसमें जो भी थोड़ा बहुत मिट्टी लगी भी हुई है तो इसको हम उसी तरीके से इस बकेट में रख लेंगे। इसी तरीके से और भी हम यहाँ पर मशरूम की तुड़ाई करेंगे। और तुड़ाई करने के बाद सबसे पहले हम इसकी जड़ को काट कर एक अलग बाल्टी में रख देते हैं, ताकि हम इसको यदि इस बकेट में रखें और यहाँ की जो जड़ों के पास मिट्टी लगी है वो बाकी के पार्ट में ना टच करे। तो इस तरीके से जब हम ऐसे कटिंग करेंगे तो जो हमारा बकेट में मशरूम रहेगा इसमें ज़्यादा हमारा मिट्टी नहीं लगेगी, तो मशरूम के ऊपर भी मिट्टी नहीं लगेगी। तो इस तरीके से हम जड़ों को काट के बाल्टी में अलग रखते जाएंगे और मशरूम को जो हमारे एक बकेट में अलग रखते जाएंगे। इस तरीके से यहाँ पर जितने भी मशरूम तोड़ने लायक थे इनकी तुड़ाई हमने कर दिया है। और देख सकते हैं यहाँ पर ये जो मशरूम है इसकी साइज़ थोड़ी बड़ी हो गई है और इसमें कुछ छोटे साइज़ के भी मशरूम हमने तुड़ाई किया, जैसे कि ये है थोड़ा सा हल्का छोटा साइज़ है। और इसका जो अच्छी अच्छी क्वालिटी का अच्छा साइज़ है वो इस टाइप के जो साइज़ होते हैं इसी साइज़ की तुड़ाई करनी चाहिए, लेकिन थोड़ा सा छोटा थोड़ा सा बड़ा इसमें हो जाता है। तो इस तरीके से हमने इतनी अभी मशरूम की तुड़ाई किया हुआ है और अब हम इसको जो है आगे पैकिंग कैसे करते हैं और क्या इसमें प्रोसेस करते हैं इसकी जानकारी देंगे। तुड़ाई करने के बाद इसकी अगली प्रक्रिया होती है, इसमें जो मिट्टी लगी है इसको साफ़ करने का होता है। आप इसको जो है धुलाई करके भी इसकी सफाई कर सकते हैं और इसको धुलने के लिए एक केमिकल आता है, आप उसमें इसको धुल कर इसको सुखा कर फिर इसकी पैकिंग कर सकते हैं। और दूसरी इसमें ब्रश से इसकी मिट्टी को झाड़ कर इसको साफ़ कर सकते हैं। यहाँ पर हम ब्रश से ही अभी इसको मिट्टी को हटाकर साफ़ कर दे रहे हैं क्योंकि हमें जो इसको बेचना है अभी यहाँ पर लोकल में ही बेचना है और वो कस्टमर सीधा इसकी सब्ज़ी बनाएंगे, तो उनका कहना ये है कि केमिकल का प्रयोग ना करिए और सीधा ऐसे ही हमें दे दीजिए। तो हम यहाँ पर इसको हम ब्रश से साफ़ करेंगे। तो इस तरीके से ब्रश से इसमें जो मिट्टी लगी हुई है इसको हटाकर इसको एक दूसरे बकेट में हम इस तरीके से रखते जाएंगे और इसके बाद हम इसकी पैकिंग करेंगे। तो इसमें जो भी धूल मिट्टी लगी होती है इसको हम ब्रश से हल्का हल्के हाथ से, ये पेंट वाला ब्रश है, इससे हम हल्के हाथ से इसे मिट्टी जो इसमें लगी हुई है इसको हम इस तरीके से साफ़ करते जाएंगे और फिर इसे हम जो है दूसरे बकेट में रखते जाएंगे। इस तरीके से हमने मशरूम को साफ़ कर दिया है और थोड़े बहुत मिट्टी अभी इसमें लगी हुई है, लेकिन क्योंकि ब्रश से साफ़ किया, केमिकल का प्रयोग नहीं कर रहे हैं, तो इसमें इतना कोई दिक्कत नहीं है। और मशरूम की पैकिंग के लिए हमने जो पॉलीथीन मंगाई है आप लोग देख सकते हैं, इसका जो साइज़ है ये पाँच इंची की चौड़ाई में है और आठ इंची की लंबाई में है। और ये जो पॉलीथीन है ये एक रुपये में चार पॉलीथीन या पाँच पॉलीथीन आपका इसमें आ जाता है। और अब इसमें हम पैकिंग करेंगे, दो दो सौ ग्राम मशरूम की इसमें पैकिंग करेंगे। तो इसके लिए हम पहले यहाँ पर इसमें इसको ऑन कर देंगे और यहाँ से हम इस छोटे वाले इलेक्ट्रॉनिक कांटे से हम इसका वज़न लेंगे। तो इसमें हम पहले थोड़ा सा मशरूम डाल देंगे इस तरीके से। और इसका देखते हैं वज़न कितना हुआ, ये एक सौ सैंतीस ग्राम और से एक सौ साठ ग्राम, ये एक सौ तिरासी ग्राम, इस तरीके से ये दो सौ तीन ग्राम। तो ये दो सौ तीन ग्राम हो गया, तो इसकी एक पैकिंग हो जाएगी।
और इसी तरीके से बाकी का भी हम जितने मशरूम है इसको पैकेट में डाल डाल कर इसका वज़न कर लेंगे। इसमें जो पॉलीथीन की साइज़ है ये पाँच इंची की है, लेकिन इसमें यदि छः इंची साइज़ की या सात इंची साइज़ का पॉलीथीन मिले और चौड़ाई थोड़ी अधिक रहे और लंबाई भी वैसे रहे, स्क्वायर टाइप में रहे, तो उसमें थोड़ा आसानी से आप इसकी पैकिंग कर सकते हैं, क्योंकि ये थोड़ा लंबा भी हो जाता है और इसमें पतला, इसका थोड़ा सा ये पतला है, इस वजह से इसमें दिक्कत आती है, सही से फिट नहीं बैठता। ये 130 ग्राम हुआ, फिर 142, एक सौ सड़सठ और ये एक सौ चौरानवे ग्राम, एक छोटा सा पीस और इसमें डाल देंगे, ये 205 ग्राम। तो इस तरीके से ये 205 ग्राम की पैकिंग हो गई है। ये टोटल मिला के ये 206 ग्राम। तो इस तरीके से टोटल ये हमारा चार पाउच हुआ है, चार पैकेट, टोटल 800 ग्राम हुआ है। और अभी यहाँ पर ये इतने भी बचे हुए हैं, तो अभी थोड़े से और पीस की तुड़ाई कर लेंगे तो एक पैकेट और कंप्लीट हो जाएगा। इस तरीके से वज़न हो जाने के बाद अब हम इसकी पैकिंग करेंगे। और पैकिंग के लिए हमने यहाँ पर मोमबत्ती का प्रयोग किया हुआ है। मोमबत्ती की आंच के सामने हम इसके पॉलीथीन को इस तरीके से थोड़ा सा गर्म करके हाथ से दबा देते हैं, तो ये इसकी इस तरीके से पैकिंग हो जा रही है। और अभी यहाँ पर जुगाड़ का ही प्रयोग हो रहा है। इसकी एक पैकिंग की एक मशीन भी आती है, और क्योंकि देख सकते हैं आप इसमें पॉलीथीन का हम एकदम बाहरी किनारा पैक कर रहे हैं। पॉलीथीन की साइज़ थोड़ी छोटी है, आप यदि इसमें थोड़ी अधिक चौड़ाई की आप छः इंच या सात इंच की चौड़ाई की पॉलीथीन लेते हैं तो आठ इंच की लंबाई में वो अच्छे से उसकी पैकिंग हो जाएगी। तो इस तरीके से हम यहाँ पर इसके मुंह को चिपका दे रहे हैं और इसमें एक होल होना चाहिए। होल को हम ऊपर के साइड में करेंगे जिससे इसमें जो थोड़ा बहुत मॉइस्चर बनेगा वो निकलता जाएगा। तो हल्का सा यहाँ पर टच करा देंगे तो यहाँ से एक होल बन जाएगा। और इसी तरीके से हम आगे भी इसकी पैकिंग करेंगे। इस तरीके से हमने यहाँ पर पैकिंग बना लिया हुआ, दो दो सौ ग्राम के मशरूम की ये पैकिंग है। और अब हम इसको इस तरीके से पैकिंग बनाने के बाद मार्केट में भेजेंगे। तो किसान भाई, हमारी आज की वीडियो आप लोगों को कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और पास में लगी बेल आइकन को भी ज़रूर दबाएँ। तो किसान भाइयों, मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।